सरोज एकेडमी यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है सबकी फैवरेट डिलिसेस तरीके से आज मैं बनाने जारी हूं मठर पनीर की सब्जी जिस तरीके से मैं इसे बनाऊंगी वियाइपी स्टाइल में वो तरीका आपको पूरी नेट इंटरनेट पर भी नहीं गाला उसके मैं पूरी कारेंट टेती हूं जarह में वियाइपी होटल और शादी पाठी कोब्र क्य इस वीडियो में मैं आपको पनीर की सब्जी बनाने की छोटी चोटी चूटी चानकरी दूंगे तो इस वीडियो को ध्यान से हमाद से सुनिए है और फिर आप घर पे ट्राइ कीजिएगा अगर आपकी सब्जी अच्छी बने तो फिर आकर मेरे चैनल को फोलो कीजिएगा चलो बनाना शुरू करते हैं मटर पनीर की सब्जी मतर पनीर की सबजी बनाने के लिए 1 केजि सलाद वाले टमाटर लेंगे आप सलाद वाले टमाटर की पैचान कैसे करें यह साज़ें थोड़ िसे लंबे होते हैं और इने बेल वाले टमाटर भी कहता है सर्दियों में यह ज़दा आते हैं तो यह आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे नॉर्मल पानी वाले टमाटर गोल होते हैं नॉर्मल पानी वाले टमाटर आपको नहीं लेने अगर आप नॉर्मल पानी वाले टमाटर लोगे तो आपकी पनीड की सबजी अच्छ से नहीं बनेगी वो क्यों नहीं बनेगी आपको मैं रीजन बताती हूँ जो हमने यह आपर टमाटर कट की हैं आप देख सकते हैं इनमें पानी बहुत कम है और नॉर्मल पानी वाले टमाटर में पानी बहुत ज्यादा रहता है इससे हमारी ग्रेवी अच्छ से बनेगी फटाफट बनेगी और टेस्टी बनेगी सारे टमाटर को हम बड़ी साइज में कट कर लेंगे और एक मिक्सी का जार लेकर इसमें डालेंगे जार का डखन बंद करके सलाद वाले टामाटर को हम बिल्कुल बारिक पीश लेंगे टामाटर को हमें बिल्कुल बारिक पीशना है कैसे ये टामाटर का टुकडा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल हमें एक्वल पीशना है टमाटर हमारी पिस्चु के हैं टमाटर की प्यूरी बन चुकी है वन टीस्पून लाल मिर्स पाउडर लेंगे तीकी लाल मिर्स पाउडर ने लेने क्योंकि पनीर की सब्जी में तीका ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर आपके पास तीकी चिली पाउडर है तो इसकी क्वांटिटी आप वन टीस्पून की जगर हाफ टीस्पून कर दीजेगा च्यार बड़े चमस सोय बीन का तेल लेंगे आपको इसा भी तेल ले सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो इस सबजी में थोड़ा सा तेल ज्यादा लगते है तो हम थोड़ा सा तेल ज्यादा लेंगे नमक टेस्ट के अकोडिंग हाफ टीस्पून जीरा लेंगे गेस ओन करके एक पेन लेंगे पेन को हम हलका सा गरम करेंगे पेन जब हलका सा गरम हो जाए तब हम इसमें तेल एड़ करेंगे तेल डाने के वाँ तेल को भी हम हलका सा गरम करेंगे गेस की फ्लेम मीडियम करके आप इसमें पहले हलका सा जीरा डाल कर भी चेक कर सकते हो कि तेल गरम हुआ है या नहीं हमारा तेल इतना गरम होना चाहिए कि जब हम इसमें जीरा डाले तो फटाफट उपर आ जाए तेल गरम हो चुका अब इसमें हम जीरा डालेंगे जीरा तड़कने लगे अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी एड़ करेंगे जब तक टामाटर की पूरी में एक बार उबाल नहीं आ जाता तब तक हम मटर और पनीर को कट कर लेते हैं टामाटर के अकोडिंग मटर लेंगे अगर हमने 2 kg टामाटर लें तो हम मटर 1 kg लेंगे वेसे सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है तो मटर आपको फ्रेस मिल जाएंगे रिलाइंस वाले मटर दुकान से लाने के आपको जरुत नहीं पड़ेगी पूरी मटर को छील कर मैंने दाने निकाल लिये अगर आपके पास ताजे मटर ना हो तो आप रिलाइंस वाले मटर भी काम में ले सकते हो सर्दियों में मटर के दानों को आप सुखा के इन्हें स्टोर करके रख सकते हो और कभी भी किसी भी मोसम में सबजी बना कर इन्हें काम में ले सकते हो में ही आप पनीर को पानी में डाल का फिरीज में रख रखे थी इसे पनीर खराब नहीं होती आप भी पनीर को घर पर इस तरीके से रख सकते हो इसे पनीर सोफ्ट और फ्रेश रहेगी पनीर को चिल पानी में से निकाल लेंगे और नाइफ से कट करेंगे आप पनीर को अपनी पसंद के according कट कर ले जैसी shape आपको पसंद हो मैं आप पनीर को थोड़े बड़े क्यूपस में कट कर लियूँ, square shape में अगर आपके पास पनीर कम हो तो आप इनकी साथ चूटी चूटी कर लीजेगा इसे सबजी में पनीर कम नहीं लगेगी सारे पनीर को हमने कट कर लिए, अब चे कर लिते हमारी टामाटर की प्यूरी अभी तक इसमें उबाल नहीं आया है उबाल आने तक वेट करेंगे इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया, इसी टाइम हम रेट चिली पाउडर डाल देंगे और साथ में नमक भी डालेंगे इन दोनों को टमाटर की प्यूरी में मिक्स करेंगे प्यूरी को हम बीच बीच में स्टायर करते रहेंगे जब तक प्यूरी पक ना जाए एक बात कर ध्यान रखे फ्रेंड्स कभी भी पनीर की सब्जी में लेसून प्याज और हल्दी नहीं डलती आप सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पर हल्दी डालना भूल गई मैं भूली नहीं पनीर की सब्जी में कभी भी हल्दी नहीं लगती हाँ लेकिन हम नोन्वेज पनीर की सब्जी बनाते हैं तब जरूर डालते हैं उसमें प्याज लेसून हल दी लेकिन आजकर क्या होता है हम जो नोन्वेज का तरीका होता है प्याज लेसून डालने का वो हम वेज पनीर में अपनाने लग गए शादी पार्टियों या वी आईपी होटल में जो पनीर की सब्जी हम खाते हैं उनका टेस्ट ढवे वाली पनीर से अलग होता है वो इसलिए वो पनीर की सब्जी में लेसुन प्याज नहीं डालते सब्जी में बड़े बड़े बुलबुले उठने लगे आप इस टाइम इसे डख सकते हो क्योंकि ये बाहर तक उचल कर आ जाते हैं गरम गरम बुलबुली की छीटे आपके लग सकते हैं लेकिन आपको ऐसे नहीं करना कि इसे डख कर आप भूल जाओ इसे आपको बीच बीच में स्टायर करते रहना है मैं यहाँ पर ढख नीरी क्योंकि मैंने यहाँ बड़ी कड़ाई लिया है इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका तेल उपर नहीं आ जाएगा और इसका कलर चेंज नहीं हो जाएगा आप देख सकते हो टमाटे की पूरी में तेल उपर आने लग गया है और इसका कलर और भी ज़द लाल होने लग गया है हम इसे और पकाएंगे जब तक इसमें जाली न आ जाए जाली का मतर टमाटे अच्छे से तेल न चोड़ दे तब तक हम इसे पकाएंगे टमाटे प्री ने जाली पढ़ने लगए इसी स्टेज पर हम मटर डालेंगे मटर को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे ओनली दो मिन्ट तक पकाएंगे क्योंकि मटर कच्छे होने के वज़े से यह भाप में ही पक जाते हैं दो मिन्ट हो चुके हैं मटर पक चुके हैं अब इसमें पनीर एड करेंगे पनीड को इसमें मिक्स करने के बाद गेस बंद कर देंगे टेस्टी यम्मी मटर पनीड की सब्जी बनकर त्यार हो चुकी है इसकी खुसबूद देखके मुँँ में पानी आए अभी तो आप शादी पार्टियों में खा रहे होंगे मटर पनीड की सब्जी अपने घर पे भी बनाई, मैंने आपको सिकाई दिया शादी पाटी वाली पनीर की सबजी कैसे बनाए आप भी आज मटर पनीर की सबजी घर पे बनाकर मेरे साथ सेर कीजेगा आप इस मटर पनीर की सबजी को गरम गरम परांठे के साथ भी खा सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा आपको ये मठर पनेट के सबजी कैसी लगी I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरी निव निव रेशिपी के नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब के पास बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा मिलते हैं एक नई रेशिपी और एक नई टेस्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में